Hello friends, welcome to my channel House Of Literature. और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। तो आज का मेरा टॉपिक है Alfred Lord Tennyson की एक poem Break Break Break. The poem was written in 1835 and was published in the year 1842. इस पोएम को Alfred Lord Tennyson ने 1835 में लिखा था और 1842 में पब्लिश करवाया था। The poem consists of four stanzas and each stanza has four lines each quatrain. इस पोएम में फोर स्टैंजाज हैं, चार स्टैंजाज हैं और हर एक स्टैंजा में चार लाइन है और चार लाइन की स्टैंजा को क्वाट्रेन्स बोला जाता है। Alfred Lord Tennyson, he was born on 6th of August 1809 and he died on 6th of October 1892. He was a British poet. वो एक ब्रिटिश पोएट थे and was appointed Poet Laureate of England during Queen Victoria's reign. और क्वीन विक्टोरिया ने Alfred Lord Tennyson को इंग्लैंड का पोएट लॉरिएट अपॉइंट किया था। तो फ्रेंड्स, Alfred Lord Tennyson के एक बहुत ही अच्छे दोस्त हुआ करते थे जिनका नाम था आर्थर हेलम। और आर्थर हेलम की डेथ के बाद Alfred Lord Tennyson को बहुत ही बड़ा झटका लगा था। उन्होंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि उनकी दोस्त की मौत इतनी जल्दी हो जाएगी। तो उन्हीं की याद में Alfred Lord Tennyson ने इस पोएम को लिखा था। ये पोएम एक elegy है, एक शोक गीत है। Break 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 on thy cold grey stones O sea. तो पोएट समुद्र के किनारे बैठे हुए हैं और वो समुद्र की लहरों को ग्रे स्टोन्स पर बार-बार टकराते हुए देखते हैं। तो पोएट सी से, समुद्र से कहते हैं break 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 on thy cold grey stones, यानी कि पोएट लहरों से कहते हैं कि उन ग्रे स्टोन्स पर बार-बार गिरकर उन्हें तोड़ दो। And I would that my tongue could utter the thoughts that arise in me. Poet आगे कहते हैं कि मेरी टंग, मेरी जीभ बोलना चाहती है। अटर का मतलब होता है बोलना। वो थॉट्स, जो विचार मेरे अंदर हैं, मेरे मन में हैं, मेरी जीभ उन विचारों को बोलना चाहती है।
Oh well for the fisherman's boy that he shouts with his sister at play. अब पोएट समुद्र तट पर एक फिशरमैन्स बॉय यानी कि एक मछुआरे के बेटे को देखते हैं और ये फिशरमैन्स बॉय अपनी बहन के साथ खेल रहा है और खेल खेल में शाउट भी कर रहा है, यानी चिल्ला भी रहा है। तो उन्हें देखकर पोएट कहते हैं कि इन दोनों के लिए कितना अच्छा है। ओ वेल यानी इन लोगों के लिए कितना अच्छा है, क्योंकि ये दोनों बहुत खुश हैं और इनके मन में जो भी आ रहा है वो उसे बोल रहे हैं और चिल्ला भी रहे हैं। Oh well for the sailor lad that he sings in his boat on the bay. और कुछ ही दूर पर पोएट सेलर यानी कि बोट चलाने वाले नाविक को देखते हैं और, और वो सेलर अपनी नाव में बैठकर गाना गा रहा है। तो उसे देखकर भी पोएट कहते हैं कि सेलर के लिए भी कितना अच्छा है कि वो दिल खोल कर गाना गा रहा है। तो फ्रेंड्स, इस स्टैंजा से हम क्लियरली समझ सकते हैं कि इन लोगों को देखकर पोएट जेलस फील कर रहे हैं। इन लोगों को देखकर पोएट को जलन हो रही है, क्योंकि ये लोग तो अपनी मर्ज़ी से गाना गा रहे हैं और अपनी मर्ज़ी से चिल्ला रहे हैं, लेकिन पोएट के मन में अपने बेस्ट फ्रेंड को खोने का जो दुख है, जो दर्द है, वो इस दुख को किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, किसी से कुछ बोल भी नहीं सकते हैं। और यही कारण है कि पोएट को फिशरमैन्स बॉय और सेलर को देखकर जलन हो रही है। And the stately ships go on to their haven under the hill. Poet कहते हैं कि स्टेटली शिप्स यानी बड़े शिप्स अपने पोर्ट, यहाँ हेवन पोर्ट को बोला गया है, बंदरगाह को बोला गया है, तो बड़े शिप्स अपने पोर्ट बंदरगाह की ओर जा रहे हैं। तो यहाँ पोएट के कहने का मतलब है कि सभी लोग अपने अपने काम में लगे हुए हैं, दुनिया में सभी चीज़ें अपने हिसाब से चल रही हैं, लेकिन बेचारे पोएट का हाल कुछ ठीक नहीं है। But oh for the touch of a vanished hand and the sound of a voice that is still. यहाँ पोएट कहते हैं कि उनके प्यारे दोस्त का हाथ अब हमेशा के लिए गायब हो चुका है। वैनिश्ड का मतलब होता है गायब हो जाना। और वो आगे कहते हैं कि the sound of a voice that is still, यानी कि मेरे दोस्त की आवाज़ भी अब हमेशा के लिए शांत हो गई है। तो यहाँ हम समझ सकते हैं कि पोएट अपने फ्रेंड को खोकर कितने दुखी थे।
Break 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 at the foot of thy crags O sea. और समुद्र की लहरें फिर से चट्टानों से टकरा रही हैं। यहाँ क्रैग्स चट्टानों को बोला गया है। तो पोएट वहाँ बैठकर ये नज़ारा देख रहे हैं और वो फिर से समुद्र की लहरों से कहते हैं कि उन चट्टानों को तोड़ दो। But the tender grace of a day that is dead will never come back to me. Poet कहते हैं कि मैंने जो भी अच्छे दिन अपने दोस्त के साथ गुजारा था, tender grace of a day यानी कि जो अच्छे दिन अपने दोस्त के साथ गुजारा था, जो अच्छे पल अपने दोस्त के साथ बिताया था, वो दिन अब कभी वापस नहीं आएगा। That will never come back to me यानी कि वो दिन अब मेरे पास कभी वापस नहीं आएगा। फ्रेंड्स, ये था poem Break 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 का line by line explanation. I hope आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। Thank you for watching.